हेलो प्रेंट स्वागत है आपका मेरे चैनल में यह आज हमने सक्कर पारे बनाए है यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं बहुत ही क्रंची होते हैं तो चलो बनाना शुरू करते हैं यह हमने एक बाउल आठा लिया है और उसी बाउल से हम आदा बाउल लेंगे चीनी और यह कुछ देसी घी मोहिन के लिए और यह है सूखा नारियल जिसे हमने कद्दुकस कर लिया है अचीनी में डालेंगे पानी जितनी चीनी है उतना ही पानी डालेंगे और यह आठा हमने एक परात में कर लिया है और उसमें मिलाएंगे यह सूखा नारियल और दो चम्मच अगर यह बंद रहा है तो मोईन हमारा परफेक्ट है और यह हमने चीनी को घोल लिया है अब यह चीनी मिलाएंगे आटे में और इसका एक नरम डो लगाएंगे दोस्तो नरम डो लगाना है सकत नहीं यह बाद में सकत हो जाता है और आपका उसी पानी में डो लगके तयार हो जाएगा अगर अब यह देख लें पंद्रम में ट्रेस्ट के लिए रखा है अब देख लें अगर आपका डो टाइट है तो इसे पानी लगाके सॉफ्ट कर लें जब यह चिकना हो जाए उसके बाद हमें इसकी बनानी है एक बनानी है एक लोई बड़ी सी और इसे बेल लेंगे ओल लगा के थोड़ा से बेलन पर भी ओल लगा दिया है हमने और एक बड़ी सी पूरी बेल लेंगे और इस तरह का कोई कटर या गिलास या धकन कुछ भी हो उससे इस तरह से हम काट देंगे यह गोल डिजाइन बनाई है हमने दोस्तो हमने चार डिजाइने बनाई है आपको जो पसंद हो उसमें से कोई भी बना सकते हैं और इस तरह से हमने कट कर लिये हैं और धाली में रख दिये हैं अब दूसरी डिजाइन काटेंगे देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है और इसे ट्रेंगल सेफ देंगे इस तरह से आप चाकु से काट सकते हैं अगर पीजाइन आपके पास तो उससे भी काट सकते हैं यह हम चाकु से काट के दिका रहे हैं अब अ पीज़े कटर से काटे हैं इस तरह से सबही काट लेने हैं हमें और इसकी ज्यादा मौटे भी नहीं रखने हैं और ज्यादा पतले भी नहीं ही दिखने से इसकी इतनी होने चाहिए देखिये और दूसरी तीसरी डिजाइन ये हमने फिर काटी है ये गोल काट लिए है फिर उसी गिलास से हमने भी से काटे हैं ये दूसरी एक ये सेप बन गई है चांद जैसी और दूसरी सेप चारो सेप बन के तैयार हो गई है आप जिस भी सेप में बनाना चाहें उसमें बना सकते हैं कर दो दोस्तों इनने सबीको से लेंगे कि आई फिल्म पे नहीं सेखना है नहीं तो ये कच लए दाये इंदर से और उपर सी सिक जाएंगे इसे लो मीढियम फ्लेम पे ही से एकनाँ है दोस्तो और बहुत ही क्रंची लगती है खाना में तो बहुत ही टेष्टी लगती है और बहुत जादा क्रंची होती है एक कोई ट्राइ जरूर करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि objectively कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और मेरे सैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके और यह सेख चुके हैं अब हमने यह निकाल लिए हैं देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और यह दूसरा वैच भी हमने डाल दिया है इसी तरह से इन्हें भी सेख लेंगे दूस्तों यह फूल के आजाते हैं यह देखिए और फिर इन्हें पलट देंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं एक बार ट्राइ जरूर करें और इस तरह से हम सभी से इक लेंगे पलट पलट के और इन्हें भी निकाल लेंगे हम यह देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और यह तीसरी डिजाइन के भी शेक लेंगे हम और यह भी हमारे शक्के तयार हैं इन्हें भी निकाल लेंगे और आप रहे गई हमारी चौधी डिजाइन इस ट्रेंगल से इन्हें भी हम शेक लेंगे इसी तरह से देखिए इस तरह से हमने निकाल लिए हैं और इसी तरह से हम सब इसी एक लिए हैं हमने और आप इन्हें देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं कुछ इस तरह से लगेंगी अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे बताएं और मिलते हैं अगली वीडियो हम तब तक के लिए बाए बाए